डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अज़ अज़ अज़ाफी का सिसला अच्वारी, सूभे में पहली मरतबा एक ही दिन में कोरोना वारस से एक हजास से जाइद केसी सिपोर्ट हुए कनेडा में कोरोना वारस के फिलाओ कर सिसला जारी, कोरोना वारस से मतासर होने वाले अफरात की तादाद 2,16,104 हो गई क्यूब एक सूबे में कोरोना केसी की तादाद 1,00,000 से तजावस कर गई हिंदुस्तानी इंडिया स्पोरा का टॉरंटो में पाकिस्तानी कौंसल खाने के बाहर है थिजाजी मुझाहिरा मुझाहिरे के निकाद हिंदू फॉरम कैनेडा और इंडो कैनेडियन कश्मीर फॉरम की जानब से किया गया कनेडियन मजीर से हट पर एरपोर्ट पर मांक्स उतारने पर तनकीर पैटी हाइडो का कहना है कि उन्होंने सिर्फ खाने पीने के लिए एरपोर्ट पर मांक्स उतारा था इस से कबर कंसरवेटिव पार्टी के साबिक सर्वरा एंड्रियो शेर को माक्स उतारने पर तनकीद का सामना करना पड़ा था मसाफिरों को रीफरंड की वापसी में नकामी कैनेडा ट्रांसपोर्ट एजनसी एक भी शिकायत का जाला ना कर सकी शेरियों का कहना है कि ये मायूस कुन है कि हकूमत हमारा साथ नहीं दे रही फरांस के सदर मैकरोन के इसलाम मुखालिब बयान के बाद कई मुवालिक में फरांस इसी मसनुवात के बाइकॉर्ट की महिम शुरू हो गई जबके फ्रांस में मुश्री के विस्ता के मुवालिक से बाइकौर्ट खतम करने की अपील की है कोरोना वारस वैक्सीन जल्द दस्याब होगी आलमी अदारे सेहत के डारेक्टर जनरल ने कहा कोविड 19 वैक्सीन माँ नौम्बर के आखिर में इस्तेमाल के लिए दस्याब हो सकती है माँ नौम्बर के अखताम तक एक या दो वैक्सीन से मखबत नताइच हासल होने का इमकान है आजर्बाइजान और मीनिया तनाजा अमरीका ने कहा है कि आजर्बाइजान और मीनिया ने इंसानी हमदर्दी की वनियाद पर सीज फाइल पर फिर इतिफाक कर लिया है डॉनल्ड ट्रॉम ने कहा कि सीज फाइल दीर करवाने पर मुझे सेकेटरी पॉम्पियो और अपनी टीम के दीगर मेंबरान पर फखर है दुनिया भर में कोरोना वारत से मतासरा फ्राद की तादा 4 कड़ो 34,05,696 तक जा पहुंची है जबके स्मूजी वारत से आलाकते 11,69,835 हो गई हैडलाइन्स आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ क्रीनिश हैं सानिटाइजर आला क्रीन क्वालिटी 75 परसेंट फूट रेड अलकोहल नॉन स्टिकी और नॉन ओली फॉर्मिला कैनिडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है एफ़ी डेविट जब पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉफरम आफ शिखा शारदा 905-956-6699 पहली कंसल्टेशन बिलकुल फ्री है कॉल लॉयर शिखा शारदा 905-956-6699 इत्वार के रोज ऑन्टेरियो में कॉरोना वारस के एक हजार प्यालिस केसिस रिपोर्ट हुए जो जनवरी के बास सबसे ज्यादा तादात है 24 गंटों के दोरां सूबे में 38,800 टेस्ट किये गए जो सूबे के 50,000 के हदफ से कम है मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में केनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में करोना वारस में जाफे का सिलसला जारी है सूबे में पहली मरतबा एक ही दिन में करोना वारस से एक हजार से जाइद केसिस रिपोर्ट हुए है ट्रॉंटो, यार्क, पील और आटोवा के अलाकों में ज्यादा तरनाई केसिस रिपोर्ट हुए इत्वार के रोस ऑन्टेरियो में करोना वारस के 1,042 केसिस रिपोर्ट हुए जो जनवरी के बाद से सबसे ज्यादा तादाद है सूबे की वजीर सहथ का कहना है के 309 केसिस ट्रॉंटो, 289 पील, 117 यार्क और 80 आटोवा में सामने आए 24 गंटों के दारान सूबे में 38,800 टेस्ट किये गए जो सूबे के 50,000 के हदव से कम है उनका कहना था कि महकमे सहथ के ओदेदार इस सूरते हाल की निगरानी करते रहेंगे और वाइरिस की मुन्तखली को महदूद करने के लिए जरूरत के मताबिक तेस तर एकदमात करेंगे कैनेड़ा भर में करोना वार्स से हलाकतों की तादात 9946 है क्यूबेक सूबा करोना वार्स से सबसे मताथर हुआ है सूबे भर में करोना वारस के मजमय केसिस की तादाद 1,114 हो गई है मजीद जान तेहीं स्टिपोर्ट में कैनेड़ा में करोना वारेस के पहलाओं का सिल्सला जारी है जिसमें मुसासल इजाफा देखने में आ रहा है आखरे इतलात के मुताबिक कैनिडा में करोना वायरिस से मतासिर होने वाले अफराद की तादाद 2,16,104 हो गई कैनिडा भर में करोना वायरिस से हलाकतों की तादाद 9,946 है क्यूबैक सूबा करोना वाइरस से सबसे जादा मुतासिर हुआ है जहां करोना केसिस की तादाद एक लाग से तजावस कर गई है सूबे भर में करोना वाइरस के मचमुई केसिस की तादाद एक लाग एक सो चौदा हो गई जबके सूबे में करोना वाइरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 6143 तक पहुँच चुकी है औंटेरियो में करोना वाइरस से मतासिर होने वालों की तादा 70573 तक जा पहुँची है जबके हलाकतों की तादा 3093 है अलबर्टा में 24,261 अफराद करोना वाइरस से मतासिर हुए हैं जबके 300 अफराद हलाक हो चुके हैं ब्रिटिश कॉलंबिया में 12,554 अफराद में करोना वाइरस की तज़ीक हुई है जबके सूबे में करोना वाइरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 256 है हिंदुस्तानी डियासपोरा ने टॉरंटो में पाकिस्तान कॉंसल खाने के बाहर मुझाहरा किया एतजाजी मुझाहरे में बिलोच हियूमन राइट्स कॉंसल कैनिडा के मेंबरान ने भी शरकत की और मुझाहरीन से इजहारे एक जहती किया इस अवाले से मजीद जानते हैं 22 दिसंबर 1947 को पाकिस्तान के हमले और हमले पर अपनी खवगी के इंदराज के लिए हिंदुस्तानी डियासपोरा ने टॉरंटो में पाकिस्तानी कॉंसल खाने के बाहर एक मुझाहरा किया इस मौके पर मुझाहरीन की जानिब से बंद करो बंद करो पाकिस्तानी दहशतगर्दी बंद करो और कश्मीर गिलगित बलतिस्तान सब है हिंदुस्तान के नारे भी लगाए उन्होंने पाकिस्तानी हकुमत से दहशतगर्दी के खात्मे की अपील की एहतिजाजी मुझारे में बलोच Human Rights Council कैनेडा के मिम्बरान ने भी शिरकत की और मुझारीन से जार एक जहती किया मुझारे काइनिकात, हिंदू फॉरम कैनेडा और इंडो कैनेडियन कश्मीर फॉरम की जानब से किया गया इस एहतिजाज में Canadian for Human Rights Watch, Canada India Global Forum और निमिटिकम कैनेडा के मिम्बरान ने भी शिरकत की My name is Sukha, so I'm here to support this movement. I think we should all come out and unite and raise our voices. Today, on October, we protested in the Consulate of the Toronto Consulate. We protested that the Pakistan government knew that Dhasargarhdiya terrorism is not wrong. My name is Ak. I came here today to support my fellow Indian friends for an injustice that they have faced for a very long time. Myself being from a different country, I had no idea that there was such a genocide that happened in Kashmir. We protested in the Hindu Forum Canada, so that we want that Pakistan, the terrorism that is spreading in the whole world, will be done. हम Hindu Forum Canada की तरफ से आज ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगेस्ट बाइस अक्टूबर 1947 को जो पाकिस्तान ने एक खुनी खेल शुरू किया था कश्मीर की धरती के ओपर, वो अब तक चल रहा है. कैनेडा की वजीर सेहत पैटी हाइडू का कहना है कि उन्होंने सिर्फ खाने पीने के लिए एरपोर्ट पर मास्क उतारा था. हाइडू की बगएर माक्स के तस्वीर, अलबर्टा के एडवांस एड़ूकेशन मिनिस्टर के एक खुछ साखता मौाविन की जानिब से ट्वीटर पर पोस्ट की गई थी. मजीज जानते हैं इस रिपोर्ट में. कैनेडा की वजीर सहर्थ पैटी हाइडू का कहना है कि उन्होंने सिर्फ खाने पीने के लिए एरपोर्ट पर मास्क उतारा था. उनकी जानिब से ये बयान एक ट्वीटर पोस्ट के बात सामने आया जिसमें उन्हें बगहर मास्क के तनकीद का निशाना बनाया गया था. हाइडू की तस्वीर इत्वार की शाम अलबर्टा के एडवांस एडूकेशन मिनेस्टर के खुछ साथा मावन की जानिब से ट्वीटर पर पोस्ट की गई थी जिसमें हाइडू को एरपोर्ट पर समान के हमरा देखा जा सकता है. तस्वीर में खाने पीने की कोई चीज़ वाज़ नहीं है ताहम एक कागस का बैक हाइडू के पास रखा हुआ नजर आता है. इससे गबल जुलाए में कंसरवेटिव पार्टी के साबक सरवरा एंड्रू शियर और मैनिटूबा के प्रीमियर ब्राइन पैलेस्टर की बगए मास के एक तस्वीर सामने आई थी जिस पर पैलेस्टर ने माज़रत की थी. कैनिडा की ट्रांसपोर्ट एजनसी करोना वारस के दौरान मनसुख होने वाली परवाजों की रकम की वापसी का मतालबा करने वाले शेहरियों की एक भी शिकायत हल करने में नाकाम रही है. मार्च में आलमी फिजाई हुदूद में बंदिश के बाद से 16 अक्तूबर तक 10 हजार के करीब शिकायात दर्च कराई गई. मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में. कینड़ा की ट्रांसपोर्ट एजनसी करोना वाइरस के दोरान मंसूख होने वाली परवाजों की रकम की वापसी का मतालबा करने वाले शेहरियों की एक भी शिकायत हल करने में नाकाम रही है. मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि एक आजाब ट्रिबूनल के मताबक मार्च में आलमी फिजाई हुदूत में बंदिश के बाद से 16 अक्तूबर तक 10,000 के करीब शिकायाद दर्च कराई गई हैं एजनसी की जानिब से कहा गया है कि 11 मार्च से कबल मौसूल होने वाली शिकायाद पर कारवाई कर रहे हैं कैनिडा के वजीर ट्रांसपोर्ट ने कैनिडा के शहरियों को बताया कि अगर वो रकम की वापसी से मुतमई नहीं है तो कारवाई का रास्ता ये है कि ट्रिबूनल में शिकायाद दर्च करवाएं शहरियों का कहना है कि ये मायूस कुन है कि हकूमत हमारा साथ नहीं दे रही कینیडा की ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर मार्क गार्णियो का कहना है कि वो शहरियों की परिशानी को समझते हैं सुरते हाल इतमें नानबक्ष नहीं है ताहम कुछ एरलाइंस अपने सार्फिन को उनकी रकम वापस कर चुकी है और तवक्को करते हैं कि एरलाइंस इन गेरमामूली हालाफ में मसाफरों की शिकायात को दूर करने के लिए पूरी कोशिशे करेगी ये कैनेडियन के लिए एक अहम मसला है हम वावाई अमरास की वज़ा से दरपेश मजमूश चालेंजिस से निमटने के लिए एरलाइंस के साथ भी काम जारी रखे हुए हैं कोईट, उर्दन और कतर समेट मुखतलिफ ममालिक के कारुबारी हसरात को अपनी दुकानों से फरांस इसी मसनुवात को हटाने और इन मसनुवात को दुबारा फरोख थना करने का अजम करते देखा गया है बाइकोट फरंच प्रोड़क्ट महिम चारी है मजीद जानते हैं इस लिपोर्ट में फरांस के सदर मैकरॉन के इसलाम और खालिफ बयान के बाद कई ममालिक में फरांसी सी मसनुवात के बाइकोट की महिम शुरू होगी जबके फरांस ने मश्रीक वस्ता के ममालिक से बाइकोट खतम करने की अपील की है फरांस की वसारते हरजा का कहना है के फरांस की मसनुवात के बाइकोट को हवा दी जा रही है गुजिश्टा दिनों में चंद ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिनमें कोई, उर्दन और कतर समय दीगर ममालिक के कारोबारी हजरात को अपनी दुकानों से फरांसीसी मसनुवात को हटाते और इन मसनुवात को दुबारा फरूख ना करने का अज़म करते दिखाया गया है तोही नामेंस खाके, मुसनिम ममालिक में फरांसीसी मसनुवात का बाइकार्ट, मुज़ारे, सतर् मैगो दिमागी तावाजन कو बैठा सोशल मीडिया पर चलने वाली इस मोहिम में अरभ मुमालिक और तुर्की में सुपर मारकिट से फ्रांसी सी मस्मुआत के बाइकॉर्ट का मुतालबा किया जा रहा है जिसमें बाइकॉर्ट फ्रेंच प्रोडक के हैश्टेक के साथ अंग्रेजी में महिम चलाई जा रही है आन्मी अदारे सेहत के डारेक्टर जर्नल का कहना है कि हम करोना वारस की वबा के इतवार से इस वक्षमाली निफ्स कुरे अर्ज में एक नाजूग दौर से गुजर रहे हैं आन्दा के चन माह काफी कछन गुजरेंगे और बात मुमाली खतरा से पुर राशे पर निकल चुके हैं मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में आलमी दारे सहत के डिरेक्टर जर्नल ने कहा है कि कोवीड नाइटीन वैक्सीन माह नवंबर के आखिर में इस्तेमाल के लिए दस्तियाब हो सकती है इदारे के डिरेक्टर जर्नल ने मरकजी दफ्तर से वीडियो प्रेस कांफरेंस में बताया कि हम करोना वाइरस की वबा के एतबार से इस वक्त शुमाली निस्फ कुराय अर्स में एक नाजुक दोर से गुजर रहे हैं आएंदा के चंद माह काफी कठन गुजरेंगे और बास मुमालिक खत्रास से पुर रास्ते पर निकल चुके हैं उन्होंने मुल्की सरबराहां से कोताही से अमवात का सदे बाफ बन्यादी हिवजान सहथ के खिदमात में खामियों को दूर करने और इसकूलों को दुबारा से बंद करने का सदे बाफ करने के लिए फौरी तौर पर एकदमात उठाने की अपील की है वैक्सीन की तईयारी के हوाले से एक सवाल के जवाब में साइसिव Wow के हैट माहिय डॉक्टर सौमिया स्वामिनाथन का कहना था इसवा काम जारी ही ओने वाली वेक्सिन की तैयारी से हमारी तवक्ष साल के इक्ताम से पेश दर और माह नमंबर के इक्ताम तक एक या दो वेक्सिन से मुस्वर्प्टन अताइच हासल होने का इमकान है उन्होंने बताया कि हंगामी इस्तिमाल के एजटे में आने की सूरत में इस मामले में हमारी कसोट यां कम से कम सता कियोंगी रूसी कोशिशों के नतीजे में कुछ अरसे से बाहम मतसाद एम ममालिक आजर्बाइजान और आर्मेनिया के दर्मियान हाल ही में दो मरतबा जंगबंदी हो चुकी है ताहम जंग बंदी बरकरार ना रह सकी अब अमरीकी सदर डानल्ड ट्रॉम ने एक ट्वीट में दोनों मुमालिक के दर्मियान सीज फायर मुहाइदे की खबर दी है मजीज जानते हैं इस रिपोर्ट में अमरीका ने कहा है कि आजर्बाइजान और आर्मीनिया ने इनसानी हमदर्दी की बन्याद पर सीज फायर पर भी इत्तिफाक कर लिया है तफसिलात के मताबिक रूसी कोशिशों के नतीजे में कुछ अर्से से बाहं मुतसादे मुमालिक आजर्बाइजान और आर्मीनिया के दर्मियान हाल ही में दो मरतबा जंग बंदी हो चुकी है ताहम जंग बंदी बरकरार ना रह सकी आज अमरीकी सदर डानल्ड ट्रम्प में एक ट्विट में दोनों मुमालिक के दर्मियान सीस फायर मुहाइदे की खबर दी है इस महाइदे से बहुत सी जाने बच जाएंगी डानल्ड ट्रम्प ने कहा कि ये सीस फायर डील कर्वाने पर मुझे सेकरेटरी पॉम्पियो और अपनी टीम के दीगर मिम्रान पर फखर है ओधर गर्मल्की मीडिया का कहना है कि नुगोर्णों कारबाख में आसे जंग बंदी मुहाइदे का निफास होगा करोना वायरस से सबसे जादा मतासर होने वाले मुल्क अमरीका में दो लाग तीस हजार पांस सो दस अफरात मौत के मुह में पहुँच चुके हैं जब किसी बिमार होने वालों की मजमुई इतादाद 88,29,570 हो चुकी है इस हवाले से मजीद चानते हैं दुनिया का कुछ खिता करोना वायरस की मुजी वबा से महफूज नहीं इसके मरीजों और अमवात में मसलसल इजाफा जारी है दुनिया भर में करोना वायरस से मतासर अफराद की तादा 4,34,5,696 तक जा पहुँची है जब किस मुजी वायरस से हलाकते 11,69,835 हो गई करोना वायरस के केसिस के इतबार से 10 सरे फैरिस ममारिक में 33 करोड से जाइद आबादी का हामिल अमरीका पहले नमबर पर है जहां इस वायरस से अब तक 2,35,10 अफराद मात के मुँ में पहुच चुके हैं जब किस से बीमार होने वालों की मचमुई तादाद 88,89,577 हो चुकी है भारत करोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेजी से इजाफे के साथ इस फैरिस में दूसरे नमबर पर है जहां करोना से 1,19,030 हलाकते हो चुकी है जब किसे मुदासरा मरीजों की तादाद 89,9,969 हो गई करोना मरीजों की तादाद के हवाले से मुमालिक की फैरिस में बराजील 30 नमबर पर है जहां ये वायरस 1,57,163 जिंदग्या निगल चुका है जब कि करोना मरीजों की तादा 53,94,128 तक जा पहुँची है साओधी अरब इसी फैरिस में 23 नमबर पर पहुँच चुका है जहां करोना वायरस से अब तक कुल अमबाद 5,296 रिपोर्ट हुई है जब कि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादा 3,44,875 तक जा पहुची है टैक टीवी के पाकसान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैक टीवी जाली चनादियोस बुलिटन इन हिंदी और दू अदू अजिए अच्छिवी यूट्व श्क्राइब चनल और प्रेस्ट आटिवी यूट्वी श्क्राइशन पुट्न